दोस्तों, मैं Alpesh Joshi स्वागत एक बार फिर आपके बीच में एक नया एस्ट्रोलॉजी का वीडियो लेके। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करूंगा love marriage के बारे में कि आप अपनी कुंडली में देख के कैसे जान सकते हैं कि अगर आपकी love marriage के योग हैं या नहीं है। सबसे पहले बता दूं, एक बेसिक कंसेप्ट है, इसके ऊपर और भी डिविजनल चार्ट्स और और नक्षत्र वगैरह सारी चीज़ें इंक्लूडेड होती है, और भी सारी चीज़ें, ग्रहों का बल, डिग्री, बहुत सारी चीज़ों को कंसिडर करके ही डिसीजन लिया जाता है कि व्यक्ति love marriage करने की उसकी कितनी संभावना है उसकी कुंडली में। कई बार मैंने देखा है कि जो आपको बेसिक फल बता रहा हूँ, लगन लॉर्ड जब भी अगर आप देखेंगे कि लगन लॉर्ड की युति अगर आप फिफ्थ लॉर्ड या सेवेंथ लॉर्ड के साथ पाएंगे तो भी व्यक्ति की love marriage होती है। या फिर ये वाला केस हो कि फिफ्थ लॉर्ड यानी कोई भी हो सकता है आपकी कुंडली में, मैंने काल पुरुष की कुंडली रखी है, मेष कुंडली, आपका फिफ्थ लॉर्ड कोई भी हो सकता है, ए टू जेड कोई भी प्लेनेट। पर हाँ, मैंने एक चीज़ देखी है प्रैक्टिकली जब भी, और मैंने इसके ऊपर रिसर्च किया, जब मैंने एस्ट्रोलॉजी के ऊपर जब मैं रिसर्च कर रहा था बहुत सारी, तो मैंने ये भी देखा है कि फिफ्थ लॉर्ड जो भी अगर मैलेफिक प्लेनेट होता है ना, तो love marriage करने में बहुत ही फैमिली कंडीशन या तो बिगड़ जाती है, बहुत दिक्कत आती है व्यक्ति को love marriage करने में, अपनी फैमिली को, ये सामने वाली फैमिली को इतनी जल्दी इम्प्रेस नहीं कर पाता उस तरीके से, उसकी फैमिली मान नहीं पाती। कई बार मैं बहुत सारी आ, मतलब ये कह सकते हैं दुविधा आती है, ऑब्स्टिकल्स बहुत आते हैं। फिफ्थ लॉर्ड अगर अच्छा बेनिफिट प्लेनेट है तो जल्दी जल्दी हो जाती है love marriage भी, फैमिली हाल इंप्रेस हो जाएगी, फैमिली हाल मान जाएगी। तो ये चीज़ें और कुछ कंजक्शन कंजक्शन भी होते हैं कुंडली में, जैसे अगर फिफ्थ लॉर्ड अगर आप सेवन्थ लॉर्ड हाउस में चले जाएगा तो व्यक्ति की love marriage की हंड्रेड परसेंट योग बन जाता है। सेवन्थ लॉर्ड भी अगर फिफ्थ हाउस में जाए तो व्यक्ति की लव अफेयर्स रहते हैं या तो, या फिर व्यक्ति love marriage करता है, ठीक है। और एक और चीज़ है कि सेवेंथ लॉर्ड और फिफ्थ लॉर्ड अगर केंद्र स्थानों में यानी वन फोर सेवन टेन में कहीं पे भी एक साथ होकर कंजक्ट होकर बैठ जाए तब भी love marriage के योग बनते हैं। फिफ्थ लॉर्ड और सेवेंथ लॉर्ड नाइन्थ हाउस में बैठ जाए तब भी love marriage, ये नहीं ये कहीं पे भी कंजक्ट हो जाए। और हाँ, फिफ्थ लॉर्ड सेवेंथ लॉर्ड अगर सिक्स एट्थ और ट्वेल्थ हाउस में होंगे तो कई बार मैंने बहुत से केसेस में देखा व्यक्ति love marriage कर लेता है, पर बहुत उससे पूछना कि इसको कितनी डिफिकल्टीज आई थी उस love marriage में, बहुत डिफिकल्टीज आती है। कई बार तो लड़ाई झगड़े का कारण टूट भी जाती है शादी आगे जाके। बहुत सारी कंसेप्ट होते हैं दोस्तों। पर एक और चीज़ है अब कि अगर आपका, मैं अभी आपको प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना, अगर आपका सेवेंथ लॉर्ड शुक्र है फॉर एग्जांपल, और ये अगर आपके फिफ्थ लॉर्ड के साथ है और उसमें राहु केतु या शनि का कहीं एस्पेक्ट आ जाए, कहीं दृष्टि संबंध भी बन जाए, कंजक्शन बन जाए, तो व्यक्ति की love marriage होकर भी टूट जाती है। ऐसे भी मैंने योग देखे हैं। और सेवेंथ लॉर्ड अगर शुक्र है तब भी व्यक्ति love marriage करता है, prem vivah ऐसे भी देखा है। और अगर सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है तब भी व्यक्ति prem vivah की ओर कई बार उसका झुकाव हो जाता है, गुरु भी करवा देता है कई बार। तो बहुत सारे कंसेप्ट होते हैं दोस्तों ये, पर बेसिक कंसेप्ट जो मैंने अभी तक बताए थे वो कहीं ना कहीं संभावना बनाते हैं love marriage के। Fifth lord seventh lord eleventh house में चले जाए तो व्यक्ति love marriage करता है, ठीक है। तो और भी चीज़ें होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना। अगर आप अपना हस्तरेखा का विश्लेषण या कुंडली विश्लेषण करना चाहते हो तो इस वीडियो नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। जब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।